हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए हिंदी के टॉप 15 क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि बिहार पुलिस परीक्षा 2021 में होने वाला है, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं इसके क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, जे कृष्ण मूर्ति थे, तो जे कृष्ण मूर्ति जो थे वह एक दार्शनिक कवि थे, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य सुमन भट्ट जी की किस विधा की रचना है? तो साहित्य सुमन भट्ट जी की जो विधा है वह निबंध विधा है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवती क्या है? तो मालवती जो है एक राग है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से आंदोलन स्मेकल का कविता संग्रह है, तो निम्न में से आंदोलन स्मेकल का जो कविता संग्रह है वह है न, नमो नमो भारत माता, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास की निम्न में से कौन सी रचना है? तो सूरदास के निम्न में से जो है यह सभी रचना है, सूरसागर, सूर सारावली और साहित्य लहरी, यह तीनों जो रचना है सूरदास की रचना है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहजोबाई द्वारा लिखित एकमात्र रचना है, तो सहजोबाई द्वारा लिखित एकमात्र रचना जो है निम्न में से सहज प्रकाश है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिंदगी नामा के रचनाकार है, तो जिंदगी नामा के रचनाकार जो है वह कृष्णा सोबती है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मुक्तिबोध की रचना है, तो निम्न में से जो मुक्तिबोध की रचना है वह भूरी भूरी खाक धूल है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में पहली दलित आत्मकथा कौन सी थी? तो हिंदी में पहली दलित आत्मकथा जो है वह अपने अपने पिंजरे था, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अज्ञेय का जन्म कब हुआ था? तो अज्ञेय का जो जन्म है वह 1911 ईस्वी में हुआ था, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनकावती के रचनाकार है, तो कनकावती के जो रचनाकार हैं वह राजकमल चौधरी जी हैं, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी कविता में सोनेट के पर्याय कौन माने जाते हैं? तो हिंदी कविता में सोनेट के पर्याय जो हैं वह चित्रलोचन माने जाते हैं, त्रिलोचन माने जाते हैं, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस साहित्यिक पत्रिका का संपादन नरेश सक्सेना ने किया? तो निम्न में से साहित्यिक पत्रिका का जो संपादन नरेश सक्सेना ने किया, वह जो पत्रिका था उसका नाम जो था आरंभ था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुभद्रा जी का पहला कहानी संग्रह है। तो सुभद्रा जी का पहला कहानी संग्रह जो है वह बिखरे मोती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निराला जी का जन्म हुआ था। तो निराला जी का जन्म जो है अठारह ईस्वी में हुआ था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। तो यह जो है टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन था हिंदी से, जो कि बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए जो इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस में एग्जाम होने वाला है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।